क्वेश्चन हमारा क्या है, निम्नलिखित में से क्या बच्चों के सृजनात्मक के विकास में सहायक नहीं है? तो बच्चों के सृजनात्मक विकास में क्या सहायक नहीं होता है? पहला दिया है खेल, खेल जो है सहायक होता है। भाषण ये भी सहायक होता है। कहानी लेखन यह भी सहायक होता है। निर्माण संबंधी क्रियाएं जो है सहायक नहीं होती हैं। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, शिक्षा में फ्रावेल का महत्वपूर्ण योगदान था। तो इसमें किसका, फ्रावेल का क्या महत्वपूर्ण योगदान था? तो इन्होंने जो है किंडरगार्टन का विकास किया था। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट हो जाएगा। क्वेश्चन देखिए क्या है, निम्नलिखित में संश्लेषण का उदाहरण है। तो संश्लेषण का उदाहरण क्या है? पहला दिया है निबंध लिखना, नहीं। भाषण देना यह संश्लेषण नहीं होता है। प्रमेय सिद्ध करना यह हमारा क्या होता है, संश्लेषण होता है। अगला प्रश्न देखिए क्या है, बालक के शारीरिक व क्रियात्मक विकास की दशा होती है। तो बालक के शारीरिक और क्रियात्मक विकास की दशा कैसी होती है? तो यह जो है सिर से पैर तथा शरीर के शरीर के मध्य से जो है बाहर की ओर होती है। तो क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी हमारा जो है राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बालक का विकास परिणाम है। तो बालक का विकास किसका परिणाम होता है? तो बालक का विकास जो होता है वंशानुक्रम तथा वातावरण की अंत प्रक्रिया का क्या होता है, परिणाम होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, परीक्षा के स्थान पर सतत और व्यापक मूल्यांकन गुणवत्तामूलक शिक्षा के लिए अधिक उपयुक्त है क्योंकि इसमें क्योंकि इसमें क्या होता है, संज्ञानात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन किया जाता है, बिल्कुल सही। सहसंज्ञानात्मक क्षेत्र का मूल्यांकन किया जाता है, यह भी सही है। मूल्यांकन सतत एवं व्यापक क्षेत्रों का होता है, यह भी सही है। तीनों जो है सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा देना बेहतर है क्योंकि यह प्राथमिक, देखिए प्राथमिक स्तर पर जो है मातृभाषा में शिक्षा क्यों दी जाती है, यह महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि इससे जो है प्राकृतिक वातावरण में बच्चों को सीखने में जो है सहायता मिलती है, इसलिए जो है उसको मातृभाषा में शिक्षा दी जाती है। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, श्यामपट्ट पर लिखते समय सबसे महत्वपूर्ण क्या है? तो श्यामपट्ट पर लिखते समय सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट और सबसे ज़्यादा पॉइंटेबल क्या होता है? तो पहला देखिए दिया है छोटे अक्षरों में लिखना, बिल्कुल अगर आप छोटे अक्षरों में लिखेंगे तो बच्चों को साफ से दिखाई नहीं देगा। बड़े अक्षरों में लिखना, बड़े अक्षरों में आप लिखेंगे तो भी जो है बहुत बड़ा बड़ा लिखेंगे तो भी अच्छा नहीं दिखता है। लेखन में अस्पष्टता ये तो होना ही चाहिए, लेकिन अच्छी लिखावट जो है सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है कि अच्छी लिखावट का होना। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, आपकी कक्षा में एक छात्र देर से आता है तो आप क्या करेंगे? तो पहला दिया है उसके अभिभावकों को सूचित करेंगे, बिल्कुल गलत। उसे दंड देंगे, बिल्कुल गलत। उस पर कोई ध्यान नहीं देंगे, बिल्कुल गलत। कारण जानने की चेष्टा करेंगे। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, शिक्षा का उद्देश्य होना चाहिए। तो शिक्षा का उद्देश्य क्या होना चाहिए? पहला देखिए दिया है विद्यार्थियों में व्यवहारिक कुशलता का विकास करना, नहीं। विद्यार्थियों में सामाजिक जागरूकता तैयार करना, यह भी नहीं। विद्यार्थियों को परीक्षा के लिए तैयार करना, यह भी नहीं। व्यवहारिक जीवन के लिए विद्यार्थियों को तैयार करना। ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, विद्यार्थी में अवांछित व्यवहार को परिवर्तन करने में सबसे प्रभावी पद्धति है। तो सबसे प्रभावी पद्धति क्या होती है? अगर विद्यार्थियों में जो है अवांछित व्यवहार को परिवर्तन करना है तो उसके लिए जो है सबसे इम्पोर्टेंट होता है। पहला दिया है विद्यार्थियों को दंड देना, बिल्कुल गलत। अभिभावकों के ध्यान में इसे लगाना, बिल्कुल गलत। इसकी अपेक्षा करना, बिल्कुल गलत। क्या है, अवांछित व्यवहार के कारणों को ढूंढना एवं उपचार का प्रबंधन करना। ऑप्शन नंबर डी हमारा सी क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, जब एक विद्यार्थी असफल होता है तो समझा जाता है कि, तो अगर कोई विद्यार्थी जो है असफल हो रहा है तो उसको क्या समझना चाहिए? पहला दिया है पद्धति असफल है, नहीं। शिक्षक असफल है, बिल्कुल गलत। पाठ्य पुस्तकें असफल है, नहीं। यह व्यक्तिक असफलता है। ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, किसी विद्यार्थी की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता है। तो किसी भी विद्यार्थी की सबसे महत्वपूर्ण विशेषता क्या होती है? पहला दिया है उत्तरदायित्व की अनुभूति, नहीं। ईमानदारी, नहीं। सहभागिता, नहीं। सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण विशेषता होती है आज्ञाकारिता। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, आप किसी कक्षा में पाठ पढ़ाते हैं और एक विद्यार्थी विषय से असंबंधित एक प्रश्न पूछता है तो आप क्या करेंगे? तो पहला दिया है उसे असंबंधित प्रश्न पूछने की अनुमति देंगे, नहीं, गलत है। उसे असंबंधित प्रश्न पूछने की अनुमति नहीं देंगे, यह भी गलत होता है। उसे गैर अनुशासित समझकर दंडित करेंगे, बिल्कुल गलत है। कक्षा के बाद प्रश्न का उत्तर देंगे। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, एक सामान्य बारह वर्ष की आयु के बच्चे में सबसे अधिक होना संभव है। तो सबसे अधिक क्या होना संभव होता है? तो पहला दिया है कुछ प्रेरक समन्वय में कठिनाई, नहीं। वयस्कों को खुश करने के बारे में दुश्चिंता की अनुभूति, यह भी नहीं। अब और यहाँ में उसकी रुचियों को सीमित करना, यह भी नहीं। समकक्षी के अनुमोदन के लिए बेचैनी। ऑप्शन नंबर डी हमारा जो है राइट हो जाएगा, यही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, विद्यालय में विद्यार्थियों के भाग जाने का कारण है। तो विद्यालय में विद्यार्थी क्यों भाग जाते हैं, इसका क्या कारण होता है? पहला दिए दिखा है कक्षा शिक्षण में रुचि का अभाव, नहीं। विद्यार्थी विद्यार्थियों के अध्ययन में रुचि का अभाव, यह भी नहीं। विद्यार्थियों को दंड नहीं देना, बिल्कुल गलत। नेक्स्ट हमारा है समस्या के प्रति शिक्षकों की निर्दय अभिवृत्ति। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, विद्यालयों में श्रम की स्फूर्ति का विकास करने के लिए क्या करना पड़ेगा? पहला दिया है, शिक्षक अपने ही श्रम में प्रवृत्ति दिखाएगा, नहीं। शिक्षक श्रम के महत्व पर व्याख्यान करेगा, यह भी गलत है। समय समय पर विद्यार्थियों को श्रम करने का अवसर देगा, बिल्कुल सही, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, बाल विकास की परिभाषा का अध्ययन क्षेत्र है जो, यह क्या है? बाल विकास की परिभाषा का अध्ययन क्षेत्र है जो क्या होता है? तो यह जो है पहला दिया है, मानवीय सामर्थ्यों में परिवर्तन का परीक्षण करता है, नहीं। जीवन अवधि के दौरान व्यवहार की व्याख्या ढूंढेगा, नहीं। बच्चों की वयस्क तथा वरिष्ठ नागरिकों के साथ तुलना करेगा, यह भी नहीं है। किसी बच्चे के संज्ञानात्मक, सामाजिक तथा दूसरे सामर्थ्यों के क्रमिक विकास के लिए उत्तरदायी होगा। ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, प्राथमिक शिक्षक के लिए बाल मनोविज्ञान का ज्ञान आवश्यक है क्योंकि, देखिए प्राथमिक, अगर कोई प्राथमिक शिक्षक है तो उसके लिए बाल मनोविज्ञान का ज्ञान क्यों आवश्यक होता है? क्योंकि देखिए बाल मनोविज्ञानी जो होता है जो टीचर को बताता है कि बच्चों कैसे व्यवहार करते हैं और टीचर को कैसे जो है बच्चों के साथ व्यवहार करना चाहिए। मनोविज्ञानी जो होता है जिसके, जिसका उपयोग करके जो है शिक्षक अच्छे से जो है विद्यार्थी को पढ़ा सकता है। तो यह क्यों आवश्यक है हम लोग को बताना है। पहला देखिए दिया है, यह बच्चों को अनुशासित बनाने में सहायता करता है, नहीं। परीक्षा के परिणाम में उन्नति होती है, नहीं। यह बच्चों को अभिप्रेरित करने के लिए सुविधाजनक तरीका बन जाता है, नहीं। यह बच्चों के व्यवहार को समझने में शिक्षक की सहायता करता है। ऑप्शन नंबर डी बिल्कुल राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, मानवीय मूल्यों जो प्रकृति में सर्वत्रिक हैं के विकास का अर्थ है। तो इनका अर्थ क्या होता है? तो अभिव्यक्ति जो है इनका अर्थ होता है। क्वेश्चन देखिए क्या है, आपकी कक्षा में कुल छात्र अति मेधावी हैं, आप उन्हें किस तरह पढ़ाएंगे? तो आप उन्हें किस तरह पढ़ाएंगे? पहला देखिए दिया है, कक्षा के साथ पढ़ाएंगे, तो नहीं। उच्च कक्षा के साथ पढ़ाएंगे, यह भी नहीं है। जब वे चाहें तब पढ़ाएंगे, बिल्कुल गलत। समृद्धिकरण कार्यक्रमों के द्वारा जो है पढ़ाएंगे, ऑप्शन नंबर सी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, नैदानिक परीक्षा का मुख्य उद्देश्य है। तो नैदानिक परीक्षा का मुख्य उद्देश्य क्या होता है? तो इसका उद्देश्य जो होता है अकादमिक घटनाओं के कारणों का पता लगाना इसका मुख्य उद्देश्य होता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, निचली कक्षाओं में शिक्षण की खेल पद्धति मूल रूप से आधारित है। तो यह किस पर आधारित होती है? तो यह जो होती है ना विकास एवं वृद्धि के मनोवैज्ञानिक सिद्धांतों पर आधारित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, पृथक पृथक समजातीय समूहों के व्यक्तियों के प्रति बच्चों की अभिवृद्धि साधारणतया आधारित होती है। तो यह किस पर आधारित होती है? तो यह चीज़ें जो होती है ना उनके अभिभावकों की अभिवृद्धि पर आधारित होती है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, प्राथमिक विद्यालयों के बालकों के लिए निम्न में से किसे बेहतर मानते हैं? तो किसे बेहतर माना जाता है? तो स्वयं के द्वारा किया गया अनुभव को जो है बेहतर माना जाता है। अगला प्रश्न हमारा क्या है, विद्यार्थियों के अच्छे मानसिक स्वास्थ्य को बनाए रखने के लिए निम्न में से कौन सा तरीका अधिक महत्वपूर्ण है? तो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण कौन सा तरीका है यह बताना है। तो पहला दिया है देखिए, सहशैक्षिक क्रियाओं का प्रावधान नहीं, व्यक्तित्व की स्वतंत्रता यह भी नहीं होगा, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता नहीं, रुचियों की भिन्नता यह भी नहीं, अध्यापक की भूमिका एवं विद्यालयी वातावरण जो है सबसे अधिक महत्वपूर्ण है। ऑप्शन नंबर डी राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए क्या है, विद्यार्थियों को विद्यालय में खेलना क्यों उचित है? तो विद्यार्थियों को जो है विद्यालय में क्यों खेलना चाहिए, तो यह क्या सहायता करता है, इस यह पूछ रहा है। तो पहला देखिए दिया है, उन्हें यह शारीरिक रूप से सशक्त बनाएगा। हाँ ये तो बनाएगा ही, लेकिन ये सबसे ज़्यादा उचित नहीं है। यह शिक्षकों के लिए काम आसान करेगा नहीं, यह समय बिताने में सहायक होगा, बिल्कुल गलत। यह सहयोग एवं शारीरिक संतुलन का विकास करेगा। ऑप्शन नंबर डी हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, जिस प्रक्रिया में व्यक्ति दूसरे के परिवार को देखकर सीखता है ना कि प्रत्यक्ष अनुभव से, उसको कहा जाता है। तो जिस प्रक्रिया में देखिए कोई व्यक्ति दूसरों के परिवार को देखकर सीखता है और ना कि प्रत्यक्ष अनुभव से सीखता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, सामाजिक अधिगम जो है कहते हैं, यानी समाज से सीखना कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, एक शिक्षक विद्यार्थियों में सामाजिक मूल्यों को विकसित कर सकता है, तो वह कैसे विकसित कर सकता है? पहला देखिए क्या दिया है, महान व्यक्तियों के बारे में बोलकर नहीं, अनुशासन की अनुभूति अनुभूति को विकसित कर, यह भी हमारा जो है नहीं, आदर्श रूप से बर्ताव करके, तो वह आदर्श रूप से बर्ताव करके जो है उसको विकसित कर सकता है। अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, कौन सा सिद्धांत व्यक्त करता है कि मानव मस्तिष्क एक बर्फ की बड़ी चट्टान के समान ने जो कि अधिकांशतः छिपी रहती है एवं उसे चेतन के तीन स्तर हैं, तो उनमें यह कौन सी है? तो इसको हम लोग जो है मनोविश्लेषणात्मक सिद्धांत कहते हैं। अगला प्रश्न देखिए क्या है, मन का मानचित्र संबंधित है। तो मन का मानचित्र जो होता है यह मन की कुशलता पर जो है अनुसंधान से संबंधित है। अगला प्रश्न देखिए क्या है, छोटे शिक्षार्थियों में निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण पठन कठिनाई नहीं है? तो कौन सा जो है पठन कठिनाई नहीं होता है? पहला क्या दिया है, पठन गति और प्रवाह में कठिनाई। ऑप्शन नंबर हमारा राइट हो जाएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, भारतीय समाज की बहुभाषिक विशेषता को देखा जाना चाहिए। तो कैसे देखा जाना चाहिए? पहला दिया हमारा है विद्यालयी जीवन को समृद्ध बनाने के संसाधन के रूप में। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। इसी के रूप में जो है देखा जाना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, एक शिक्षक को साधन संपन्न होना चाहिए, इसका अर्थ है। तो किसी शिक्षक को साधन संपन्न क्यों होना चाहिए, इसका क्या अर्थ है, यह बताना है। पहला दिया है उसके पास पर्याप्त धन संपदा होनी चाहिए, गलत। नेक्स्ट हमारा है उनका अधिकारियों के उच्च स्तर से संपर्क होना चाहिए, बिल्कुल गलत। उन्हें अपने विद्या विद्यार्थियों की समस्याओं को हल करने का पर्याप्त ज्ञान होना चाहिए, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, व्यक्तिगत शिक्षार्थियों एक दूसरे में किससे भिन्न होते हैं? तो व्यक्तिगत शिक्षार्थी जो होते हैं एक दूसरे से कैसे भिन्न होते हैं, तो यह बताना है। पहला दिया विकास की दर। तो विकास की दर देखिए जो है सारे व्यक्तियों में, सभी लोगों में जो है क्या होती है, अलग अलग होती है। तो ऑप्शन नंबर ए हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, सतत एवं व्यापक मूल्यांकन में व्यापक मूल्यांकन शब्दावली का तात्पर्य है। तो व्यापक मूल्यांकन शब्दावली का तात्पर्य क्या होता है? इसका जो मतलब होता है शैक्षिक एवं सशैक्षिक क्षेत्र का मूल्यांकन, ये हमारा क्या होता है, व्यापक मूल्यांकन होता है। ऑप्शन नंबर सी हमारा राइट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है, मूल्यांकन का उद्देश्य है। तो मूल्यांकन का उद्देश्य क्या होता है? तो पहला दिया है बालकों को धीमी गति से सीखने वाले एवं प्रभा प्रतिभाशाली बच्चों के रूप में लेबल करना, ये हमारा जो है नहीं है। नेक्स्ट हमारा क्या है, जिन बालकों को उपचारात्मक शिक्षा की आवश्यकता है उनकी पहचान करना, यह जो है मूल्यांकन का उद्देश्य नहीं होता है। नेक्स्ट हमारा है अधिगम की कठिनाइयों व समस्याओं वाले क्षेत्रों का पता लगाना, यह भी मूल्यांकन का अर्थ नहीं होता है। उत्पादन जीवन जीने के लिए शिक्षा किस सीमा तक तैयार कर पाई है उसको जो है पुष्टि पोषण प्रदान करेगा करना। ऑप्शन नंबर डी हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा।